नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सूचना अधिकार अधिनियम के तहत pratham appeal हेतु किसी भी विभाग के लोक सूचना पदाधिकारी पीआईओ के खिलाफ किस प्रकार pratham appeal दायर कर सकते हैं, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए इस वीडियो को जो देख रहे हैं वो पूरा अवश्य देखेंगे, जिससे आप अच्छी तरह pratham appeal हेतु किसी भी विभाग के प्रथम अपीलीय पदाधिकारी के समक्ष अच्छी तरह भरकर आप रख सकते हैं और आपका प्रथम अपीलीय आवेदन स्वीकृत होकर आसानी से आपको सूचना प्राप्त करवाया जा सकता है। तो चलिए, मैंने सामान्य प्रशासन विभाग के लोक सूचना पदाधिकारी के खिलाफ यह pratham appeal दायर किया था, आप लोग भी देख लें। यह प्रपत्र छः है जिसमें आप pratham appeal कर सकते हैं। यदि आपके पास फॉर्म ना हो तो सादे कागज़ पर भी इस प्रकार लिखकर आप pratham appeal दायर कर सकते हैं। सेवा में अपीलीय प्राधिकार, जिस विभाग या कार्यालय का आप लोक सूचना पदाधिकारी के खिलाफ appeal करना चाहते हैं उसका नाम बता देंगे। मैंने सामान्य प्रशासन विभाग के लोक सूचना पदाधिकारी के खिलाफ यह pratham appeal दायर किया था। अपना नाम पूरा पता अवश्य लिखेंगे। लोक सूचना पदाधिकारी का नाम में लोक सूचना पदाधिकारी ही लिख देंगे। उनके कार्यालय का पता देंगे, जिस कार्यालय में आपने rti लगाई थी, जिस कार्यालय से आपने सूचना प्राप्त की थी। यदि कोई निर्णय प्राप्त हो तो उसका यहाँ वर्णन करेंगे। कोई निर्णय प्राप्त नहीं हो तीस दिन के अंदर तो नहीं कुछ नहीं लिखेंगे, कोई निर्णय प्राप्त नहीं है लिख देंगे। प्रपत्र को जिस दिन आप दायर किए थे उसका दिनांक देना है। सूचना जो प्रपत्र क में आपने मांगा था rti के तहत उसी का वर्णन यहाँ कर देंगे। ज़्यादा बड़ा हो तो कुछ का वर्णन करें और प्रपत्र क की छाया प्रति संलग्न कर लिख देंगे और उसके साथ स्व भी प्रमाणित कर लगाएँगे। प्रपत्र क में आवेदन समर्पित करने के बाद तीस दिन पूरा होने की तिथि, यही उनतीस छः को जो आपने किया था तो प्रपत्र क तीस दिन हो जाता है, यहाँ गलती से लिखा गया, यहाँ उनतीस सात होना चाहिए, उनतीस सात दो हज़ार बीस। प्रपत्र क जो दिन दायर किए उसके तीस दिन बाद की तिथि यहाँ कहने का तात्पर्य देना है। appeal का कारण, प्रपत्र क में आवेदन समर्पित करने के तीस दिनों के अंदर कोई निर्णय प्राप्त नहीं हुआ है या कोई भी निर्णय प्राप्त हुआ है, जिस भी पत्रांक दिनांक से यहाँ दिया गया उसका पत्रांक दिनांक से क्षुब्ध हूँ लिखकर आप pratham appeal दायर कर सकते हैं। तीस दिन के अंदर मुझे कोई निर्णय उपलब्ध नहीं कराया गया है, इस कारण दोषी पर जो हो विभागीय कार्रवाई या अनुशासनिक कार्रवाई या जो भी आप लिखना चाहते हैं, जो भी कार्रवाई करवाना चाहते हैं उसका वर्णन कर सकते हैं। अपील का आधार का तथ्य क्या है, कोई सूचना प्राप्त नहीं होने के कारण, इसलिए मैं दस रुपये का भारतीय पोस्टल ऑर्डर इतना से दे रहा हूँ। बिहार में pratham appeal हेतु भी दस रुपये का शुल्क रखा गया है, उसे अवश्य लगा के दें। आप कहीं भी अवश्य लिख देंगे रसीद संख्या दे के। अपील दायर करने की अंतिम तिथि साठ दिन होती है, तो यहाँ उनतीस छः को मैंने प्रपत्र को को किया था, तो उनतीस आठ को साठ दिन पूरा होता है, इसलिए अंतिम तिथि ये देंगे। मांगी गई राहत में जो आप देना चाहते हैं कि शीघ्र मुझे सूचना उपलब्ध करवाया जाए, जो भी आप लिख सकते हैं यहाँ लिख देंगे। प्रपत्र को संलग्न कर देंगे। डाक और पोस्टल ऑर्डर की छायाप्रति लगाकर स्वाभिप्रमाणित कर अवश्य भेजेंगे। इस प्रकार आप pratham appeal किसी भी विभाग या किसी भी कार्यालय के प्रथम अपीलीय पदाधिकारी के समक्ष अवश्य कर दें। यदि आप लोगों को तीस दिन के अंदर वांछित सूचना प्रदान नहीं की जाती है या झूठी सूचना प्रदान की जाती है तो भी आप pratham appeal दायर कर सकते हैं। जय हिंद।